हेलो एवरीवन, स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल Shivani Study Hub में। आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, जैसा कि काफ़ी बच्चों के मन में एक डाउट है कि मैम आज से तो Counselling स्टार्ट है, बट ये क्या मैम सेकंड Counselling में क्या हमें दोबारा से Fees Payment करना है और इसका जो अलॉटमेंट रिजल्ट है कब आएगा। तो वो सारी की सारी जानकारी आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि काफ़ी बच्चों के मन में ये डाउट है। और आज से आप अपना चॉइस लॉक कर सकते हैं। अगर आपको चॉइस लॉक करने में समस्या आ रही है तो मैंने इसका लॉन्ग वीडियो चैनल पर अपलोड किया है कि कैसे आपको DDU की वेबसाइट पे जाना है, वहाँ पे चॉइस लॉक करना है, फाइनल सबमिशन कैसे करना है, तो वो वाला वीडियो आप जाकर चैनल पर देख सकते हैं। और कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पिन करो, उससे रिलेटेड मैं वीडियोस आपका अपलोड कर दूंगी, ठीक है। तो उसके लिए आपको परेशान नहीं होना है। अब क्या सेकेंड Counselling में हमें दोबारा से Fees Payment करना है, किसको पेमेंट करना है, किसको नहीं करना है, किनको Counselling करानी है या नहीं करानी है, वो सारी की सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आपको पता होगा, जैसा कि मैंने आपको बताया है, जैसे ये चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो यहाँ पे दी है, दोबारा नहीं देना होगा शुल्क। अब किसको देना है किसको नहीं देना है वो तो पढ़ लेते हैं। प्रोफेसर हर्ष सिन्हा ने बताया कि दूसरे चरण की Counselling में ऐसे अभ्यर्थियों को Counselling फीस नहीं देनी होगी जिन्होंने प्रथम चरण की Counselling के लिए फ़ीस दी थी। मैंने आपको पहले ही बताया है, तो भी आपके मन में डाउट है क्योंकि आप वीडियो पूरी देखते नहीं हैं। अब तो इतना जान जाओ कि जिसने भी फर्स्ट Counselling में अगर हिस्सा लिया है, फर्स्ट Counselling उसने कराया है, तो उसको सेकंड Counselling में कोई भी फीस देने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। लेकिन पहली बार ऑनलाइन Counselling प्रतिभाग करने वाले आवेदकों को Counselling शुल्क देना होगा। जैसे काफ़ी बच्चे ये होंगे कि भाई फर्स्ट Counselling हम नहीं कराए हैं और वो सेकंड Counselling पहले करा रहे हैं, मतलब सबसे पहले करा रहे हैं, और क्यों उन्होंने पहली Counselling नहीं कराई थी, ठीक। जो सेकेंड Counselling में पहली बार हिस्सा ले रहा है वही उसको Fees Payment करना होगा। दूसरे चरण की Counselling में वही अभ्यर्थी प्रतिभाग नहीं कर सकेंगे जो सही प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने में विकल्प रहें, विफल रहें, सॉरी, जिन्हें सीट अलॉट हुई पर उन्होंने न तो फीस जमा की न ही प्रमाण पत्र सत्यापन के लिए उपस्थित हुए। यहाँ क्या कहा जा रहा है, इसके लिए काफ़ी ध्यान देना है कि वही स्टूडेंट्स यहाँ सेकेंड Counselling में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे जिनका मान लो कि वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नहीं गए, जिन्होंने यहाँ पर प्रमाण पत्र जो है अपना वेरीफाई नहीं कराया, जिनको सीट अलॉट हुई पर मतलब आपको सीट इसके पहले अलॉट हुई लेकिन आप Fees Payment नहीं किए, आपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं किया, तो उनको क्या है, वो स्टूडेंट्स इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, ठीक है। जो अपग्रेड वगैरह है, जिनको चॉइस लॉक करना है, वही लोग इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इनको दोबारा नहीं देनी होगी फीस। I think सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। इसके अलावा भी कोई डाउट है तो भाई कमेंट सेक्शन में पिन करो, हम पूरी आपकी हम हैं हमेशा हेल्प के लिए। बट आप जो भी चीज़ें यहाँ पर कर रहे हो, चॉइस लॉक जो भी चीज़ें, उसको सही से चीज़ें से करो, वरना वहाँ पे दिक्कत आएगी तो फिर आपको सीट अलॉटमेंट नहीं होगा जो आपने प्रेफरेंस डाला है। ओके, कोई भी दिक्कत समस्या कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता सकते हैं।
हाँ, एक बात और, अगर आपने चॉइस लॉक कर दिया है, ठीक, चॉइस लॉक कर दिया है तो भाई मैम सीट अलॉटमेंट रिजल्ट कब तक आएगा सेकंड Counselling का? तो तेरह अगस्त को आएगा आपका सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट कि कौन सा कैंपस, मतलब कैंपस में आपको अलॉट किया गया है या एफिलेटेड कॉलेज मिला, तो वो तेरह अगस्त को उसका रिजल्ट आएगा। बारह अगस्त तक आप चॉइस लॉक कर सकते हैं, आपके पास तीन दिन का टाइम है। Okay, thank you.